केवल एक आदमी अपना चेहरा चमकाने के लिए आरटीआई से पता करवाए, केवल छह सात साल में चार हजार सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए केवल विज्ञापन में खर्च किया गया। आप समझ सकते हैं, अगर लगभग पांच हजार करोड़ रुपए अगर विज्ञापन में ना खर्च किया गया होता तो सोचिए कितने नौजवानों को नौकरियां मिल रही होती।
दोस्तों, मोदी जी कहते हैं कि हमने प्रचार प्रसार पर पैसे नहीं खर्च किए, हमने पोस्टर बैनर पर खर्च नहीं किए, बल्कि लोगों पर खर्च किए, जनता का विकास किया, देश का विकास किया, हमने अपने ऊपर खर्च नहीं किया, हम सत्ता के लोभी नहीं हैं। लेकिन आपको आज ये रिपोर्ट दिखाएंगे और बताएंगे कि सत्ता का लोभी कौन है और कौन नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से करोड़ों रुपए सिर्फ अपने छवि को चमकाने के लिए सिर्फ पोस्टर बैनर पर खर्च कर दिए गए दोस्तों, कि छवि जो है वो चमकीली नजर आए, कहीं से धुंधली ना हो, इसलिए करोड़ों रुपए फूंक दिए गए प्रचार प्रसार में। और वो एक दो करोड़ नहीं, बल्कि दोस्तों आपको बता दें कि ये आंकड़े जो बता रहे हैं उसको सुनकर आप चौंक जाएंगे कि ये आंकड़े क्या कह रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि हम सत्ता का लोभी नहीं, हम सत्ता का लोभ नहीं करते, हमारे यहाँ सत्ता का लोभ नहीं, हमारी पार्टी जनता का काम करने में विश्वास रखती है, विकास करने में विश्वास रहती, रखती है। लेकिन आप सोचिए कि दो हज़ार चौदह से मोदी सरकार ने मीडिया विज्ञापन पर खर्च कितने किए हैं। सिर्फ मीडिया विज्ञापन की मैं बात कर रही हूँ, जो टेलीविज़न पर, न्यूज़पेपर पर, एडवर्टाइजमेंट पर कितने रुपए खर्च हुए हैं, वो दो हज़ार चौदह से दो हज़ार बाईस में जो आंकड़े बता रहे हैं, जो रिपोर्ट्स बता रही है, वो ये है कि चौंसठ हजार करोड़ रुपए सिर्फ मीडिया पर खर्च किया गया है, सिर्फ एडवर्टाइजमेंट दिखाने के लिए, प्रधानमंत्री मोदी का विकास का जो ढिंडोरा है वो पीटने के लिए। इस खबर में देखिए क्या लिखा हुआ है, हम सब मेद की खबर है और लिखा जा रहा है कि दो हज़ार सत्रह में मोदी सरकार ने मीडिया विज्ञापन पर खर्च किए चौंसठ हजार करोड़ रुपए, लोकसभा में सरकार ने दिए आंकड़े। ये लोकसभा में सरकारी आंकड़े हैं जिसमें बताया गया है कि हमने चौंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च कर दिए। अब बताइए, ये सरकारी आंकड़े झूठे हैं या प्रधानमंत्री मोदी की बातें झूठी हैं कि वो कहते हैं कि हम तो एक रुपया खर्च नहीं करते, हमने एक रुपया खर्च नहीं किया अपने ऊपर, सिर्फ देश के ऊपर खर्च किया है, देश की जनता पर, देश के लोगों पर खर्च किया है। तो फिर ये क्या है? ये जो सरकारी आंकड़े हैं वो क्या है? ये क्या झज्जर है? आपकी ही सरकार, आपके ही मंत्री लोकसभा के अंदर बता रहे हैं कि मोदी सरकार में जब से सत्ता में आई है चौंसठ हजार रुपए खर्च हुए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिनों, आपको याद होगा, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल पर तंज कसते हुए कहा था कि हम भी विज्ञापन पर अपना चेहरा चमका सकते थे, लेकिन हमने नहीं चमकाया अपना चेहरा।
हालांकि लोकसभा में सरकार ने जो आंकड़े पेश किए हैं वो हैरान करने वाले हैं, क्योंकि केंद्र सरकार ने आठ साल के अंदर जो आंकड़े दिए हैं उनमें चौंसठ हजार करोड़ रुपए मीडिया विज्ञापन पर सिर्फ खर्च किया गया है। बाकी पोस्टर बैनर का आप छोड़ दीजिए, सिर्फ मीडिया विज्ञापन की बात करें तो चौंसठ हजार रुपए खर्च किए गए। इन आंकड़ों से साफ है कि चेहरा चमकाने में PM Modi केजरीवाल से भी आगे निकल चुके हैं। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने लोकसभा में समाचार पत्रों और टीवी में विज्ञापन पर खर्च किए रुपयों का ब्यौरा दिया है और अनुराग ठाकुर ने इन आंकड़ों को पेश किया और कहा कि साल 2014 और 15 से 7 सितंबर 2022 तक मीडिया प्रिंट के माध्यम से विज्ञापनों पर इकतीस हज़ार अड़तीस दशमलव इक्यासी करोड़ रुपए खर्च किए गए, जबकि इस अवधि में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से विज्ञापन पर बत्तीस हज़ार साठ दशमलव उनहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। पिछले आठ साल में खर्च किए गए कुल आंकड़ों को जोड़ा जाए, कुल पैसों को जोड़ा जाए तो लगभग चौंसठ हजार करोड़ रुपए जो है वो तैयार हो रहा है, यानी हर साल औसतन 800 करोड़ रुपए जो है मीडिया पर खर्च किया गया है। प्रिंट मीडिया पर, टेलीविज़न मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर मोदी सरकार में इतने रुपए खर्च कर दिए गए। सभी आंकड़े जो है वो सरकारी आंकड़े, मेरे अपने आंकड़े नहीं हैं। हालांकि कुछ लोगों को लगता है कि मैं मोदी सरकार की काफ़ी मुखालफत करती हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं किसी की मुखालफत करती हूँ। जो सच है वही मैं आपके सामने रख रही हूँ, जो सच है वही बता रही हूँ कि क्या सच है। देश की जनता पाई पाई के लिए तरस रही है, एक एक रुपए के लिए तरस रही है, सेविंग कर रही है और जो सेव किया हुआ पैसा है वो खर्च करना पड़ रहा है क्योंकि इतनी महंगाई है, हर तरफ महंगाई की मार है। कुछ भी एक सामान खरीदने आप बाजार निकल जाएं तो पाँच सौ रुपये से ख़त्म कम का खर्च नहीं होता छोटा मोटा सामान खरीदने के लिए। लेकिन फिर भी सरकार है कि अपने ऊपर अपनी छवि चमकाने के लिए, मीडिया, मीडिया में चमकीले तस्वीर लगाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर रही। जनता के लिए पैसा नहीं है, सिर्फ अपने लिए पैसा है। और कुछ ट्वीट्स भी है दोस्तों, जैसे ही ये खबर सामने आई उसके बाद लोगों ने शेयर करना शुरू कर दिया। अनुराग ठाकुर की तरफ से ये आंकड़ा आज लोकसभा के अंदर दिया गया, संसद भवन के अंदर पेश किया गया, जिसमें चौंकाने वाले जो है खुलासे हुए हैं, जिसमें सीधे तौर पर कहा जा रहा है कि चौंसठ हज़ार रुपये खर्च किए हैं, हज़ार करोड़ रुपए। जी हाँ, चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए जो है BJP सरकार ने सिर्फ पोस्टर बैनर नहीं बल्कि मीडिया में रंगीन तस्वीरें छापने के लिए। लेकिन मीडिया जो है दोस्तों वो खामोशी इख्तियार किए बैठा है। मीडिया के मुंह से अब आवाज़ नहीं निकलेगा, महानायक बनाने के लिए आवाज़ निकलेगा, महामानव बनाने के लिए आवाज़ निकलेगा, लेकिन जनता के पैसे से किस तरीके से खिलवाड़ हो रहा है, अपनी छवि चमकाने के लिए कैसे करोड़ों रुपए खर्च किया जा रहा है, इस पर मीडिया सब खामोश रहेगी। कोई बताएगा नहीं तस्वीर है, फलाना है, ढिमकाना है, और नए भारत की कल्पना, नए भारत की प्रकाष्ठा, और छप्पन इंच फलाना इंच ढिमकाना इंच, लेकिन छप्पन इंच को चमकाने के लिए छप्पन तरीके के तस्वीर जो है मीडिया में दिखाने के लिए इतने पैसे दिए गए हैं दोस्तों।
अब रणविजय सिंह ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि मोदी सरकार ने करीब पैंसठ हजार करोड़ रुपए विज्ञापन पर खर्च किए। 2014 से अब तक प्रिंट मीडिया में तीन हज़ार दो, दो सौ तीस दशमलव सतहत्तर करोड़, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में तीन हज़ार दो सौ साठ दशमलव उनहत्तर करोड़ इतना पैसा बहाया जा रहा है। और आप पूछते हैं कि मीडिया 24 घंटे मोदी मोदी क्यों करता है, ये बता रहे हैं कि। और देखिए BJP के सपोर्टर भी हैं। रणविजय सिंह के इस ट्वीट पर ट्वीट करते हुए ऋषि बागरी नाम के यूज़र हैं जो मोदी की भक्ति में काफ़ी लीन रहते हैं, वो इसको लिख रहे हैं कि 8 साल पहले केंद्र की कांग्रेस सरकार भी लगभग सालाना उतना ही खर्च करती थी। विडंबना ये है दोस्तों कि यहाँ पर अगर किसी से सवाल पूछ लो और इतना जो चापलूसी क्यों होता है तो उसको कांग्रेस याद दिलाते हैं। भाई कांग्रेस ने जो किया उसको जनता ने जवाब दिया, वोट का चोट दिया, लेकिन आप कहाँ हो, कौन सी भक्ति में खोए हुए हो? आपकी भक्ति जो है ऊपर निकल ही नहीं रही है, आपका घर भरा हुआ है, आपकी जेब भरे हुए भक्ति में लीन होकर, दूसरों का नहीं है। लेकिन फिर भी कांग्रेस को याद किया जा रहा है। अब देखिए ना कांग्रेस कहाँ है, अर्श से फर्श पर ला दिया जनता ने, लेकिन नहीं, 8 साल पहले कांग्रेस ने क्या किया, 75 साल पहले नेहरू गांधी ने क्या किया, इंदिरा गांधी ने क्या किया, ये सब गिनाएंगे, लेकिन आज क्या हो रहा है उस पर कोई बात नहीं करेगा। इसे कहते हैं दोस्तों भक्त में लीन हो जाना, इसे कहते हैं अंधभक्त। आगे इब्ने बतूता नाम का पेज है और वो लिख रहे हैं इस खबर को शेयर करते हुए कि अरे हम तो कहते हैं पूरा 3 ट्रिलियन जीडीपी बराबर लगा दे विज्ञापन में और पत्थर खिलाए जनता को, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, अपने तो काम खा उगा के जी लेंगे, मार, मारे बाकी सब टीका लगा के। इन्होंने ये जवाब दिया है। आगे एस आर वर्मा लिखते हैं कि ये जो मोदी जी सुनने का शौक है उसकी कीमत देश की जनता पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए चुका रही है। आगे से जब भी ऐसा मन हो तो कीमत चुकाने के लिए तैयार रहना। आगे एक और ट्वीट है, वो देखिए, जेम्स नाम का कोई पेज है, उससे ट्वीट किया गया है कि पत्रकारों को जो iPhone 14 pro max latest version gift किया जाता है और two B H K three B H K gift किया जाता है, उसके पैसे इसी में तो शामिल हैं कि कैसे इनके घर भरे रहते और ये एक पार्टी का और एक सरकार का नाम लेते हुए थकते नहीं हैं। अभिषेक यादव लिखते हैं कि पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए विज्ञापन पर आंख निकालने वाली मोदी के साथ 12 लाख करोड़ की उद्योगपतियों को रेवड़ी, कितने भगा दिए, भाग गए देश से और कितना अच्छा प्रबंध देश का। विपक्ष का कोई नेता सवाल पूछे तो मंत्री जी का गुस्सा सातवें फ्लोर पर। मीडिया को सिर्फ पैसे की भूख है, अपना ज़मीर बेच चुका है मीडिया। अब मीडिया को लेकर ऐसी सवाल जो है ना दोस्तों अब आम हो चुके हैं, मैं भी आपको कितनी बार बताऊं। पंकज जो है नाम के यूज़र वो लिख रहे हैं कि सर तिहाड़ी आज भी आपको लगाए गए काम नेहरू जी के लिए दुष्प्रचार में लगा हुआ है। विपक्ष का सवाल, सरकार से जवाब, विज्ञापन जीवी की तरफ से विज्ञापन के लिए शीर्षासन है ये लोग कि विज्ञापन मिलता है और भर भर झोली ये तारीफ करते हुए थकते नहीं हैं। आगे एक और ट्वीट है, वो देखिए, डॉक्टर श्रवण चौधरी का, वो लिख रहे हैं कि बेरोजगारी, पीने के पानी की किल्लत, आए दिन मर्डर, रेप, आज़ादी के 75 साल बाद रोटी, कपड़ा और मकान के लिए जिस देश के लोग तरसते हों, आप समझ सकते हैं कि कैसा विकास हुआ है। मिली जुली का खेल है ये। आगे एक और ट्वीट है, वो देखिए कैसे जो है जनता इनको जवाब दे रही है। सिद्धार्थ महंत लिखते हैं कि तब देश के सरकारी संस्था थोक के भाव नहीं बिकते थे, 4 साल का कोई नौकरी नहीं होता था। अब इस तरीके से जो है लोग जवाब दे रहे हैं। आगे एक और ट्वीट है दोस्तों प्रभास कुमार का, वो लिख रहे हैं कि देश का विकास प्रचार में ही दिख रहा है, ज़मीन पर देश का नौजवान आत्महत्या कर रहा है और आत्महत्या की वजह सरकार की गलत नीतियों को बता रहा। तानाशाही ने इंसान को मानसिक कमज़ोर कर दिया है, इंसान जात पात में फंसा हुआ है, ना देश दिख रहा है और ना ही भविष्य, हर तरफ हाहाकार। 2024 आखिरी मौका है, ये लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि 2024 जो है वो आखिरी मौका है, उसके बाद तो फिर आपको 5 साल तक और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि 5 साल में क्या होता है, कहाँ पर फिर देश पहुँच जाता है, क्योंकि ऑलरेडी 8 साल में जो है शासन कहाँ से कहाँ पहुँचा है वो सिर्फ आपको तस्वीरों में और मीडिया के ज़रिए दिखाया जा रहा है। और यही मीडिया की भूख जो है इसी तरीके से बढ़ती है। जब पैंसठ हज़ार चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए मीडिया पर खर्च कर दिया जाए प्रचार प्रसार में, तो मीडिया क्यों ना गुणगान गाए दोस्तों। तो आप समझिए कि क्या खेल चल रहा है और जनता कैसे हाहाकार मचा रही है भुखमरी से, बेरोजगारी से। लेकिन सुनने वाला कौन है, क्योंकि आपको दिखाने वाला, बताने वाला तो अपने बैंक बैलेंस भरने में पड़ा हुआ है, दलाली करने में पड़ा हुआ है, दिन रात नफरती डिबेट दिखाने में लगा हुआ है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।